Best smart watches under 2000 rupees. दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं तीन सबसे बढ़िया स्मार्ट वॉचेस जो आपको 2000 रुपए के नीचे मिलती हैं। इन तीनों भी स्मार्ट वॉचेस का आज हम इस वीडियो में डिटेल कंपैरिजन करने वाले हैं। टोटल 18 पॉइंट पे हम इन तीनों भी स्मार्ट वॉचेस को कंपेयर करने वाले हैं। जिन तीन स्मार्ट वॉचेस का आज हम इस वीडियो में कंपैरिजन करने वाले हैं वो आपको मिलती है नॉइज़ ब्रांड की तरफ से, जो कि है नॉइज़ ट्विस्ट स्मार्ट वॉच। दूसरी आपको मिलती है फायर बोल्ट ब्रांड की तरफ से, जो कि है Fire Boltt Phoenix Ultra smart watch. और तीसरी आपको मिलती है नॉइज़ के ब्रांड की तरफ से, जो कि है Noise new macro smart watch. So आइए इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। First point, Noise Twist smart watch और फायर बोल्ट की स्मार्ट वॉच में आपको 1.39 इंचेस का TFT display देखने को मिलता है। TFT यानी कि thin film transistor liquid crystal display. Smart watches की ब्राइटनेस को बेहतर बनाने के लिए इन TFT displays का इस्तेमाल स्मार्ट वॉचेस में किया जाता है। हालांकि TFT displays AMOLED displays के कंपैरिजन में थोड़े कम ब्राइटर होते हैं, क्योंकि AMOLED displays जो होते हैं वो थोड़े महंगे होते हैं, इसलिए ये AMOLED displays आपको महंगी स्मार्ट वॉचेस में देखने को मिलते हैं। लेकिन 2000 रुपये के स्मार्ट वॉचेस में आपको TFT displays ही देखने को मिलेंगे और यही डिस्प्लेज आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अगर हम बात करें Noise new macro smart watch के बारे में, तो इसमें आपको 2 इंचेस का TFT display देखने को मिलता है। Second point, Noise Twist smart watch और फायर बोल्ट स्मार्ट वॉच में आपको मेटल बॉडी मिलती है, जबकि Noise new macro smart watch में आपको मेटेलिक फिनिशिंग देखने को मिलती है। अगर हम बात करें वॉच फेसेस के बारे में, तो नॉइज ट्विस्ट स्मार्ट वॉच में आपको 100 से भी ज़्यादा वॉच फेसेस देखने को मिलते हैं। फायर बोल्ट के स्मार्ट वॉच में आपको 9 वॉच फेसेस मिलते हैं, लेकिन डाफिट ऐप से आप 100 से भी ज़्यादा वॉच फेसेस डाउनलोड कर सकते हैं। और Noise new macro smart watch में आपको 200 से भी ज़्यादा वॉच फेसेस देखने को मिलते हैं। अगर हम बात करें स्पोर्ट्स मोड्स के बारे में, तो नॉइज फिट और Noise new macro smart watch में आपको 100 से भी ज़्यादा स्पोर्ट मोड देखने को मिलते हैं और फायर बोल्ट की स्मार्ट वॉच में आपको 120 से भी ज़्यादा स्पोर्ट मोड मिलते हैं। अगर हम बात करें हार्ट रेट मॉनिटरिंग के बारे में, तो इन तीनों भी स्मार्ट वॉच में आपको हार्ट रेट मॉनिटरिंग वाला फीचर मिलता है। इन तीनों भी स्मार्ट वॉच में आपको स्लीप ट्रैकिंग वाला फीचर मिलता है और इन तीनों भी स्मार्ट वॉचेस में आपको SpO2 monitoring वाला फीचर मिलता है। ये तीनों भी स्मार्ट वॉचेस आपको ब्लूटूथ कॉलिंग वाले फीचर के साथ मिलते हैं। अगर हम बात करें AI voice assistant वाले फीचर के बारे में, तो फायर बोल्ट और Noise new macro smart watch में आपको AI voice assistant वाला फीचर देखने को मिलता है, लेकिन नॉइज ट्विस्ट स्मार्ट वॉच में आपको AI voice assistant वाला फीचर नहीं मिलता है। नॉइज ट्विस्ट और नॉइज न्यू मैक्रो ये दोनों भी smart watches IP68 water resistant है, यानी कि 30 मिनट के लिए 1.5 मीटर की डेप्थ तक आप इन दोनों भी स्मार्ट वॉचेस को ले जा सकते हैं। ये दोनों भी स्मार्ट वॉचेस हल्की फुल्की बारिश को संभाल सकते हैं, लेकिन शायद ये भारी बारिश को नहीं संभाल सकते। अगर हम बात करें गेमिंग ऑन रिस्ट के बारे में, यानी कि इन तीनों भी स्मार्ट वॉचेस में से ऐसी कौन सी स्मार्ट वॉच है जिस पे आप गेमिंग कर सकते हैं, तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि फायर बोल्ट की स्मार्ट वॉच में आप गेमिंग कर सकते हैं, लेकिन नॉइज न्यू मैक्रो और नॉइज ट्विस्ट इन दोनों भी स्मार्ट वॉचेस में आप गेमिंग नहीं कर सकते। अगर हम बात करें प्राइस के बारे में, तो नॉइज ट्विस्ट और नॉइज न्यू मैक्रो ये दोनों भी स्मार्ट वॉचेस आपको 1800 रुपये के आसपास मिलती है, लेकिन फायर बोल्ट की स्मार्ट वॉच आपको 1750 रुपये के आसपास मिलती है।
इन तीनों भी स्मार्ट वॉचेस पर ब्रांड आपको 1 साल की वारंटी प्रोवाइड करता है। अगर हम बात करें एक्सेसरीज के बारे में तो Noise ट्विस्ट और Noise New Macro इन दोनों भी स्मार्ट वॉचेस के साथ आपको मैग्नेटिक चार्जर, यूजर मैनुअल और वारंटी कार्ड ये सभी एक्सेसरीज मिलती हैं। लेकिन Fire Boltt के स्मार्ट वॉच के साथ आपको चार्जिंग केबल और यूजर मैनुअल ये दो एक्सेसरीज मिलती हैं। वैसे इन तीनों भी स्मार्ट वॉचेस की बिल्ड क्वालिटी मुझे काफ़ी अच्छी लगी। बैटरी बैकअप के बारे में अगर बात करी जाए तो Noise ट्विस्ट की जो स्मार्ट वॉच है उसकी बैटरी लाइफ मुझे काफ़ी अच्छी लगी और बाकी दो स्मार्ट वॉचेस की बैटरी लाइफ ठीक ठाक है, यानी कि एवरेज है। अगर हम बात करें डिस्प्ले के बारे में तो Fire Boltt और Noise New Macro smart watches का डिस्प्ले काफ़ी अच्छा है, लेकिन जो Noise ट्विस्ट स्मार्ट वॉच का डिस्प्ले है वो एवरेज है, ठीक ठाक है। रैंकिंग की अगर हम बात करें तो Fire Boltt को मैं फर्स्ट रैंक दूंगा, Noise New Macro को मैं थर्ड रैंक दूंगा और Noise ट्विस्ट स्मार्ट वॉच को मैं सेकंड रैंक दूंगा। सो इन तीनों भी स्मार्ट वॉचेस में विनर होता है Fire Boltt Phoenix Ultra smart watch. So इस स्मार्ट वॉच के साथ आप डेफिनेटली जा सकते हैं। ये स्मार्ट वॉच आपको काफ़ी ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी प्रोवाइड करती है। वैसे इन तीनों भी स्मार्ट वॉचेस की लिंक्स मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, लिंक पर जाकर आप इन्हें चेकआउट कर सकते हैं। Thanks for watching.